hello friends, aaj Ham banaa rahe hain aanwale ka achar. तो ये हमने जो है सौंफ ले ली है और साथ ही मैं इसमें जो है मैं धनिया ले लूँगी, खड़ा धनिया लूँगी। और ये instant आंवले का अचार बन रहा है और ये मैंने खड़ा धनिया ले लिया है। और साथ ही मैं इसको मैं हल्का सा दरदरा पीस लूँगी, ज़्यादा एकदम बिल्कुल फाइन नहीं करना है। तो ये देखिए कुछ दरदरा सा पीस लिया है। इसके बाद अब मैं जो है इसमें कुछ और भी डालेंगे। ये राई है, इसको भी हम पीस लेते हैं और इसको भी दरदरा ही पीसना है। और ये बहुत ही टेस्टी अचार और instant अचार बन रहा है। आंवले के दिन चल रहे हैं इस समय, आंवला खाना ज़्यादा अच्छा होता है। अब ये पीस लिया, इसके बाद मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा मिर्ची कर सकते हैं। मैंने तीन चम्मच भरकर लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और मैं साथ ही में जो है एक चम्मच भरकर हल्दी डाल दी है। और इसमें सबसे टेस्ट और फ्लेवर लाने के लिए हींग डाल दी है। हींग डालना बहुत ज़रूरी है। अब मैं कढ़ाई ले लेती हूँ, इसमें तेल डाल देते हैं और तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। ये आंवले मैंने उबाल लिए थे पानी में और इसके बाद इसको जो है इसकी गुठली निकाल ली है और इसकी कलियाँ कर दी हैं। आज जो तेल है हमने गरम करने रख दिया, गरम हो गया है। उसके बाद हल्का रह जाए, उसके बाद हल्का गरम रह जाए, उसके बाद हमको ये जो है मसाला तैयार किया था इसको हमको डाल देना है। आप चाहे तो इस टाइप से हरी मिर्च का अचार भी बना सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो ये जो है अभी हम आंवले का अचार बना रहे हैं और हमने सभी मसाले इसमें डाल दिए हैं। और ये देखिए अब अच्छा सा हल्का जो है सिक गया है मसाला, क्योंकि हमने एकदम गरम गरम में डालेंगे तो ये जो है मसाले जलने का डर रहता है। और ये देखिए हमने जो मसाले सिक गए उसके बाद हमने इसको आंवले को डाल लिया है। कढ़ाई नीचे रखकर ही हमको ये सब काम करना है, गैस पर तो रखना ही नहीं है। और ये देखिए हमारा instant आंवले का अचार बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए आप चाहें तो आप तुरंत भी इस अचार को खा सकते हैं और आप नमक के साथ थोड़ी शक्कर भी खाना पसंद करते हैं तो इसमें तीन चम्मच भरकर शक्कर भी डाल दीजिए। शक्कर से इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। शक्कर की जगह आप गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब मैंने एक दो बड़े नींबू डाल दीजिए, नींबू का रस डाल दीजिए। मैंने ये नींबू को इस टाइप से करके रख रखा है, इसलिए मैंने ये नींबू का रस जो है फ्रिज में रखा हुआ था, फ्रीज़र में, तो उसकी एक बाइट को डाल दिया है। और बस अब ये इसको खाने के लिए तैयार है। आप एनी टाइम कभी भी खा सकते हैं। और इसको 24 घंटे बाद इसमें आप जो है तेल गरम करके ठंडा करके डाल दीजिएगा। गरम गरम तेल मत डालिएगा, तेल होना बहुत ज़रूरी है। Thank you.